तो hello friends, welcome back to my channel. और फ्रेंड, आज के वीडियो सीरीज़ के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Data Structure के अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक को, जो कि है आपका B Tree. B Tree काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चन हर बार एग्जामिनेशन में देखे जाते हैं। तो आइए हम लोग उसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आपका कह रहा है कि B tree is a self balance search tree in which every node contains a multiple key and has more than two children. यानी B Tree क्या है, एक प्रकार का सेल्फ बैलेंस ट्री है जिसमें प्रत्येक नोड क्या करता है, एक मल्टीपल कीज को कंटेन करता है और उनके पास क्या होते हैं, मोर देन टू चिल्ड्रन होते हैं। एक की के पास दो से ज़्यादा चिल्ड्रन होते हैं। अब हम बात करेंगे कि रूल क्या होता है B Tree को क्रिएट करने का, बनाने का। तो सबसे पहला स्टेप ये होता है कि all leaf nodes must be at same level, यानी जितने भी लीफ नोड आपके होंगे वो क्या होंगे, सेम लेवल में होंगे, यानी level zero, level one, level two. अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखा होगा तो आपको लेवल के बारे में पता होगा। सेकंड आपका है कि all the node except root node, यानी सारे नोड रूट नोड को छोड़ के must have at least m by two minus one keys, यानी उसके पास कितने की होने चाहिए, जितने भी आपके एलिमेंट होंगे, जैसे मान लीजिए एम एलिमेंट है तो उसका हाफ और उसमें से माइनस वन कर देंगे तो वो आपके की होंगे, and minimum of m minus one key, यानी मैक्सिमम आपके इतने कीज होंगे और minimum m minus one keys होंगे। थर्ड स्टेप कह रहा है कि each node has a maximum of m children and minimum of m by two children, यानी प्रत्येक जो नोड होगा उसके पास मैक्सिमम एम चिल्ड्रन होगा और मिनिमम क्या होगा, एम बाई टू चिल्ड्रन होगा। यहाँ पे कीज की बात की गई थी, यहाँ पे आपके चिल्ड्रन की बात है। उसके बाद आपका फोर्थ स्टेप कह रहा है कि all the key value in a node must be in ascending order, यानी जितने भी आपके की वैल्यू होंगे वो क्या होंगे, एक असेंडिंग ऑर्डर में क्रिएट किए जाएंगे। तो आइए हम लोग एक एग्जांपल के थ्रू इसे समझने की कोशिश करते हैं। कह रहा है कि construct a B tree of order three by inserting the number from one to ten, यानी एक से लेके दस तक के एलिमेंट का यूज करके आपको क्या करना है, एक B Tree बनाना है जिसका ऑर्डर क्या है आपका थ्री है। तो सबसे पहले आपको वन टू टेन तक जो भी आपके नंबर्स होते हैं उनको लिख लेना है। ऑर्डर आपका कितना है, थ्री है। मैक्सिमम आपका एलिमेंट कितना होगा, एम का वैल्यू थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पे मैक्सिमम चाइल्ड कितने होंगे, थ्री होंगे। और मिनिमम आपका की क्या होगा, फॉर्मूला हमारे पास दिया हुआ है मिनिमम की एम माइनस वन। तो यहाँ पे एम का वैल्यू थ्री दिया हुआ है तो थ्री माइनस वन क्या होगा आपका, टू हो जाएगा। तो सबसे पहला स्टेप में हम क्या करेंगे, वन को इंसर्ट करेंगे। बारी बारी से एक एक स्टेप हम लोग बढ़ेंगे। तो वन को हमने स्टेप किया तो यहाँ पे की कितने होंगे, दो होंगे। तो दो की एक में हम वन पुट कर देंगे, एक आपका नल रहेगा यानी खाली रहेगा। दूसरा आपका स्टेप क्या है, दो है दूसरे में, तो दो हम क्या करेंगे इसमें पुट कर सकते हैं, कोई दिक्कत परेशानी इसमें नहीं है। अब उसके बाद आपका क्या आता है थर्ड स्टेप में, थ्री को इंसर्ट करना। तो थ्री को इंसर्ट करना, तो थ्री आपका क्या है, यहाँ पे तो इंसर्ट हो नहीं सकता क्योंकि ये थ्री की हो जाएगा, थ्री की तो यहाँ पे पॉसिबल है नहीं, दो ही की आपके पॉसिबल है। तो यहाँ पे टू से बड़ा है आपका जो थ्री है, तो यहाँ पे क्या होगा, थ्री इधर आ जाएगा, वन आपका इधर आ जाएगा और टू बीच में हो जाएगा। तो यहाँ से एक एक स्टेप यहाँ पे खाली हो जाएगा। अब बारी आता है क्या करना, फोर्थ स्टेप में फोर को पुट करना। तो फोर को पुट करना, तो फोर तो हमने यहाँ पे पुट कर दिया, लेकिन यहाँ पे पुट ना होके ये सबसे पहले कहाँ जाएगा, यहाँ पे जाएगा, क्योंकि पहला स्टेप ये होता है कि हम लोग स्टेप बाय स्टेप भरते आएंगे, यानी ऊपर से ही सारे नोड को हमें भरते आना है नीचे की तरफ। तो यहाँ से हमने क्या किया, इस फोर को यहाँ पे शिफ्ट किया, तो जो आपका एलिमेंट होगा वो क्या बन गया, कुछ इस प्रकार से आपका एलिमेंट बन जाएगा। और यहाँ पे क्या आएगा, एक फाइव इंसर्ट हो जाएगा, क्योंकि अगला एलिमेंट हमारा फाइव था। उसके बाद अगला एलिमेंट आपका क्या है, सिक्स है, तो फाइव के बाद एक पोजीशन तो आपका खाली है, तो हमने क्या किया, सिक्स को ऐड कर दिया। अब बारी आता है क्या, अब बारी आता है सेवन को ऐड करना। तो सेवन कहाँ ऐड होगा, यहाँ पे ही ऐड होगा, लेकिन यहाँ पे तो ऐड करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पे थ्री की हो जाएंगे, तो थ्री की हो जाएगा, उसके वजह से हम क्या करना होगा, हमें यहाँ से सिक्स को शिफ्ट करना होगा। तो सिक्स को हमने शिफ्ट किया, फोर आपका एज इट इज़, यहाँ से यहाँ पे टू आ जाएगा, यहाँ पे वन, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे सिक्स और यहाँ पे फाइव और सेवन। यहाँ पे एक एक आपके की क्या होंगे, खाली रहेंगे। अब उसके बाद आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है। सेवन के बाद एट आपको इंसर्ट करना है, तो यहाँ पे एट आपको फिल कर देना है। उसके बाद जो आपका नोड होगा, अगला हमें नाइन पुट करना है, तो नाइन यहाँ पे जुड़ेगा, तो वो तो पॉसिबल होगा नहीं, तो उसमें से जो बीच वाला नोड होता है ना, बीच वाला, उसको हम उठा के यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे। तो एट के पास, एट को हमने सिक्स के पास शिफ्ट कर दिया और इसको अलग अलग सेपरेट कर दिया। उसके बाद अगला एलिमेंट हमारा टेन है, तो फ्रेंड जैसे ही हम टेन को इंसर्ट करेंगे तो आपका ये देखिए यहाँ पे टेन बन चुका है। यहाँ पे बेसिकली क्या है, वन ऑर्डर, टू ऑर्डर और थ्री ऑर्डर आपका फुल हो चुका है। ये आपका level zero, level one, level two है और एक एक स्टेप में आपको बढ़ना है, सारी चीज़ें आपको करनी है। तो आई होप पूरा प्रोसीजर आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। जल्द मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.